और जैसे कि आप सब जानते हैं, यह है suhana ka ghar और अभी यहाँ पर सब सो रहे हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आगे की स्टोरी में क्या होता है। और तभी गुड्डू जोर जोर से रोने लगता है।
मम्मा जी आई, मम्मा जी आई, जल्दी उठो, जल्दी उठो, मम्मा जी आई।
हाँ, अरे मुझे तो बहुत ज्यादा नींद आ रही है। गुड्डू अभी सो जाओ, मैं तुम्हें थोड़ी देर से लेकर जाऊंगी। और सीता वापस से सो जाती है और गुड्डू फिर से जोर जोर से रोने लगता है। अरे क्या बात है, गुड्डू इतना क्यों रो रहा है? चलो देखती हूँ। अरे कल सीता ने बहुत सारा काम किया है, इसीलिए शायद थक हार के सो रही है। अरे देखो देखो गुड्डू कितना ज्यादा रो रहा है। चलो चलो मैं ही देख लेती हूँ आखिर क्या हो गया है ये बच्ची को। अरे गुड्डू बेटा रुको बेटा, मैं अभी आ रही हूँ। लो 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 लो, क्या हो गया गुड्डू को? क्यों रो रहा प्यारा सा बच्चा?
छी आई, छी आई, जोरों की छी आई।
अरे तो हमारे प्यारे से बच्चे गुड्डू को छींची आई है। रुको गुड्डू बेटा, आज तुम्हें पायल चाची लेकर जाएंगी टॉयलेट। चलो चलो गुड्डू, पायल चाची के पास आ जाओ। गुड्डू बेटा रो मत, आज तुम्हें पायल चाची टॉयलेट लेकर जाएंगी। अरे गुड्डू तुम कितने ज्यादा हेवी हो गए हो। हाँ अरे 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 ये क्या? और पायल जोर से गुड्डू के साथ नीचे गिर जाती है। अरे गुड्डू तुम्हारा तो कितना ज्यादा वजन हो गया है, सॉरी बेटा तुम नीचे गिर गए हो।
चाची गिर गई, चाची गिर गई, चाची गिर गई। <laughs>
अरे गुड्डू बेटा मैं नीचे गिर गई हूँ और तुम्हें हंसी आ रही है। अरे ये आजकल की बच्ची भी ना। चलो उठ जाती हूँ। आ आ अरे अरे ये क्या, मेरे पेट में, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। अरे नहीं, ऐसा लगता है मेरी डिलीवरी होने ही वाली है। अरे नहीं, मेरे लेबर पेन तो स्टार्ट हो गए हैं। अरे नहीं, अब कैसा होगा? सीता, सीता जल्दी से उठ जाओ। अरे दोस्तों ये क्या, पायल जी को तो लेबर पेन स्टार्ट हो गया है। अरे दोस्तों अब ना जाने क्या होगा। अरे गुड्डू बेटा तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? जाओ अपनी मम्मा को उठाओ। गुड्डू बेटा जल्दी से जाओ।
मैंने चाची को गिरा दिया, गिरा दिया, चाची गिर गई।
अरे ये क्या, गुड्डू को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। अरे अब तो मुझे उठना भी नहीं आ रहा है। अरे अब मैं क्या करूं? अरे चलो सुहाना को आवाज लगाती हूँ। सुहाना, सुहाना बेटे, सुहाना जल्दी से उठ जाओ बेटा। हाँ। अरे ये क्या, ये तो मम्मा की आवाज है। अरे ये क्या, मैं क्या देख रही हूँ? मम्मा तो नीचे गिरी हुई है। अरे ये मम्मा को क्या हो गया है? मम्मा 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 आपको ये क्या हो गया है? आप ऐसे नीचे क्यों गिरी हुई हो? मम्मा जल्दी से कहो। अरे चलो अच्छा हुआ सुहाना तुम आ गई हो। सुहाना बेटे जाओ जल्दी से अपनी सीता मासी को उठाओ, जल्दी से जाओ सुहाना। अच्छा ठीक है मम्मा, मैं अभी सीता मासी को उठाती हूँ। सीता मासी, सीता मासी जल्दी से उठ जाइए, सीता मासी जल्दी से उठ जाइए ना। सीता मासी देखिए ना मम्मा को क्या हो गया है, मम्मा बहुत रो रही है। हाँ, अरे ये क्या, दीदी तो नीचे गिरी हुई है। दीदी दीदी आप ठीक तो हैं? दीदी दीदी आपको क्या हो गया है? चलिए दीदी उठ जाइए। हाँ आ, सीधा आराम से आराम से। दीदी चलिए सोफे पर लेट जाइए, मेरा डिलीवरी का वक्त आ गया है। सीधा जल्दी से ambulance को कॉल करके बुलाओ। अच्छा ठीक है दीदी, आप फिक्र ना करें, मैं अभी दो मिनट में ambulance को कॉल करती हूँ। अरे वाह, ऐसे लगता है आज हमारे घर में बेबी आने वाला है। अरे वाह, ये दिन का मुझे कितने दिनों से इंतजार था। अब मेरा भी कोई छोटी बहन या भाई रहेगा और मैं उसकी बड़ी बहन रहूंगी। अब देखना मैं बेबी पर कितना ज्यादा हुक्म जमाऊंगी, क्योंकि मैं उसकी बड़ी बहन हूँ ना। अरे चलो मैं बाद में खुश होंगी, पहले देखो मामा की तबीयत कितनी ज्यादा बिगड़ती जा रही है। अरे चलो ऐसे करती हूँ, पापा को उठाती हूँ। पापा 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 देखिए ना, मामा की तबीयत खराब हो गई है। हेलो हेलो नर्स। हेलो, हाँ बोलिए मैडम। हेलो नर्स, हमारे घर पर जल्दी से ambulance भेजिए, इमरजेंसी हो गई है। अच्छा ठीक है मैडम, हम अभी दो मिनट में पहुँचते हैं, आप एड्रेस तो बोलिए। अरे हाँ नर्स, जल्दी से एड्रेस को नोट कीजिए। अरे जल्दी से ambulance को बुलाओ, मुझसे ये दर्द और बर्दाश्त नहीं हो रहा है।
अरे पायल जी, पायल जी आप ठीक तो है ना? अरे पायल जी आप फिक्र मत कीजिए, मैं अभी ambulance को कॉल करके बुलाता हूँ।
अरे राहुल जी, मैंने ambulance को कॉल करके बुला लिया है, ambulance बस अब आती ही होंगी।
और तभी ambulance आ जाती है।
अरे कहाँ है पेशेंट, कहाँ है पेशेंट? अरे ये क्या, ये तो प्रेग्नेंट लेडीज है। अरे नहीं, ये तो इमरजेंसी पेशेंट है। अरे वार्ड बॉय, वार्ड बॉय जल्दी से स्ट्रेचर बाहर लेकर आओ और गाड़ी को घुमा दो जल्दी से।
अरे चलो जल्दी से स्ट्रेचर बाहर निकाल लेता हूँ। चलिए पायल जी आराम से आइए। और बस ऐसे ही ऐसे ही आराम से। Very good, well done Payal ji. बस बस हो गया। अरे वाह, चलो अच्छा हुआ मैंने पायल जी को स्ट्रेचर पर लेटा दिया है।
और यहाँ पर सब मिलकर ambulance में पायल को डालने लगते हैं।
चलो नर्स तुम भी जल्दी से ambulance में बैठ जाओ, मैं ambulance चालू कर रहा हूँ।
अरे चलो जल्दी से मैं भी ambulance में बैठ जाती हूँ।
अरे चलो पायल जी के पहुँचने से पहले मुझे hospital पहुँचना होगा और सारे इंतजाम करने होंगे। चलो चलो मेरी स्कूटी से पहले पहुँच जाता हूँ।
अरे वार्ड बॉय जल्दी से ambulance को चालू कर, इमरजेंसी पेशेंट है, हमें जल्दी से hospital पहुँचना होगा।
अरे क्या हो गया है, जल्दी से ambulance चालू करो, जल्दी से hospital चलो।
और वार्ड बॉय ambulance को चालू कर देता है और ambulance जाने लगती है। माँ जी आप समझ गई है ना, मैं दीदी के साथ ambulance में बैठकर hospital जा रही हूँ। आप गुड्डू का और सोफिया का अच्छे से ध्यान रखिएगा।
अरे हाँ सीता बहू, मैं सब कुछ संभाल लूंगी।
अरे अरे ये क्या, ambulance तो जा रही है। अरे अरे ये क्या, ambulance को कोई तो रोको। पायल दीदी को आज मेरी बहुत जरूरत है, मुझे कैसे भी करके जल्दी से ambulance में बैठना ही होगा।
अरे नहीं, वो मेरे बगैर बहुत ज्यादा परेशान होंगी, आज मुझे किसी भी हालत में वो ambulance को रोकना ही होगा। अब देखना मैं ऐसा भागूंगी, कोई देखेगा तो कहेगा कि देखो देखो मिल्खा सिंह भाग रहा है। वन टू थ्री, सीता भाग।
हाँ हाँ, अरे ambulance, ambulance रुक जा। अरे ये क्या, ये तो ambulance रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। ambulance रुक जा, मैं बहुत ज्यादा थक गई हूँ। अरे सीता मुझे बहुत ज्यादा फिक्र हो रही है, सब अच्छे से तो हो जाएगा ना सीता? अरे ये क्या, सीता तो ambulance में है ही नहीं। अरे नहीं, मैं सीता के बगैर hospital नहीं जाऊंगी। वार्ड बॉय जल्दी से ambulance रोको, जल्दी से रोको।
और ambulance रुक जाती है।
अरे वाह, ऐसा लगता है ambulance रुक गई है। चलो चलो जल्दी से जाकर बैठ जाती हूँ। हाँ हाँ, अरे मैं भागते भागते कितना ज्यादा थक गई हूँ। आज ये ambulance मुझे बहुत भगा रही है। चलो जल्दी से अंदर बैठ जाती हूँ। अरे वाह, चलो मैं आखिरकार ambulance में आ ही गई। अरे दीदी आप ठीक तो है ना? अरे हाँ सीता, तुम्हें पता है ना मैं तुम्हारे बगैर hospital नहीं जाऊंगी। अब तुम मेरे साथ ही रहो। हाँ चलो जल्दी से hospital. चलिए ambulance वाले भैया जल्दी से ambulance चालू कर दीजिए, मैं आकर बैठ गई हूँ।
अरे वाह, क्या ठंडी ठंडी हवा चल रही है, कितना अच्छा लग रहा है। अरे वार्ड बॉय ऐसी ही स्पीड में ambulance भगा।
अरे अरे ये क्या है?
और तभी ambulance रुक जाती है।
अरे भाई ये रोड पर इतना ज्यादा ट्रैफिक क्यों जमा हो गया है? चलो मैं बाहर जाकर देखता हूँ, ambulance को जाने के लिए जगह भी नहीं दे रहे हैं लोग।
अरे अरे क्या हो गया है, ये ambulance क्यों रुक गई है? अरे सीता देखो ना, ये वार्ड बॉय कहाँ पर चले गया है। मुझे तो बहुत तकलीफ हो रही है, मुझे जल्दी से hospital लेकर चलो। अरे दीदी थोड़ा सा सब्र कीजिए, रोड पर थोड़ा सा ट्रैफिक जम गया है, बस वार्ड बॉय वो देखने के लिए गया है। अरे ये क्या, आज ही ट्रैफिक लगना था, अब जल्दी से ट्रैफिक क्लियर हो जाए ताकि ये गाड़ी चालू हो जाए। अरे ये क्या, तो जैमी शहर है, चलो चलो देखती हूँ। अरे आपने तो मेरा सारा नुकसान कर दिया है, आपने मेरी गाड़ी को इतने जोर से टक्कर मारी है कि मेरा गाड़ा पलट गया है और मेरे सारे सुपर हीरो नीचे गिर गए हैं। मैं तो अपना साइड में खड़े रहकर ये सब कुछ बेच रही थी, आपने मेरे सुपर हीरो नीचे गिराए हैं, अब आपको ही सारा नुकसान भरना होगा।
अरे लेकिन बेटा मैंने ये जानबूझ के नहीं किया, तुम्हारा गाड़ा मेरी गाड़ी के सामने आ गया था और उतने में ही हमारी तुम्हारी टक्कर हो गई। I am really sorry बेटा, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। अरे भाई क्या माजरा चल रहा है, प्लीज ambulance को जाने के लिए जगह दीजिए, अंदर बहुत इमरजेंसी का पेशेंट है।
अरे ये क्या, ये तो नायरा दीदी है। अरे नायरा दीदी ये हमारे जैमी सर है, ये बहुत ही अच्छे हैं, इन्होंने जानबूझकर आपकी गाड़ी को धक्का नहीं मारा होगा, गलती से लग गया होगा, प्लीज इन्हें माफ कर दीजिए, हम सब मिलकर आपके सुपर हीरो उठा लेंगे। अच्छा ठीक है सुहाना, तुम कह रही हो तो मैं तुम्हारी बात मान लेती हूँ।
और यहाँ पर सब मिलकर सुपर हीरोज को उठा लेते हैं।
अरे thank you so much Suhana, तुमने मेरी बहुत हेल्प की है। अरे वाह फ्लैश, देखो वो दीदी कितने एक से एक सुपर हीरो लेकर आई है, चलो चलो लेते हैं। अरे आओ प्यारे प्यारे बच्चों, कौन सा सुपर हीरो चाहिए तुम्हें?
और यहाँ पर ambulance फिर से चालू हो जाती है।
अरे चलो शुक्र है ambulance फिर से चालू हो गई है। अरे अब ना जाने क्या हो गया है, ये ambulance इतनी स्लो क्यों चल रही है? अरे अंकल आप ambulance को इतनी स्लो क्यों चला रहे हो?
अरे ये लड़कियां कितनी स्लो साइकिल चला रही है, चलो मुझे ambulance से बाहर उतर के कहना ही होगा।
और यहाँ पर वार्ड बॉय फिर से ambulance रोक देता है। अरे अरे ये क्या, अब ये वार्ड बॉय कहाँ पर जा रहा है? ये वार्ड बॉय बार बार ambulance क्यों रोक देता है? सीता तुम ही कुछ कहो। अरे नर्स तुम उस वार्ड बॉय को कुछ कहती क्यों नहीं हो?
अरे हाँ मैडम रुकिए मैं कुछ करती हूँ।
अरे ये वार्ड बॉय बार बार ऐसे ambulance रोकेगा ना तो ये लेडीज लोग हमारी hospital में कंप्लेंट कर देंगी और फिर हमें नौकरी से हाथ धोना होगा।
अरे वाह मेरी बहन तुम बहुत अच्छे से साइकिल चला रही हो, बस ऐसे ही चलाओ, तुम्हें साइकिल चलाना आ जाएंगी।
अरे अरे प्यारी प्यारी बच्चियों, तुम दोनों भी बीच रोड पर क्या कर रही हो?
अरे अंकल हमारे पापा ने अभी नई नई साइकिल लाकर दिए हैं, तो मेरी बहन साइकिल चलाना सीख रही है।
अरे बेटा ये सब तो ठीक है, लेकिन तुम बीच रोड पर इतनी स्लो साइकिल चलाऊंगी तो पीछे आने वाले गाड़ियों को परेशानी होगी। तुम्हें अगर साइकिल चलाना सीखना है तो प्लेग्राउंड में जाओ, ऐसे रोड पर साइकिल चलाना नहीं सीखते हैं।
चल मेरी प्यारी बहन हम प्लेग्राउंड में जाते हैं, चल आराम आराम से साइड में ले ले। हाँ बस बस सीधा सीधा स्ट्रेट, बस वेरी गुड, तुम्हें साइकिल चलाना आ रही है।
चलो अच्छा हुआ ये रोड पर से हट गई है, अब मैं ambulance को भगा सकता हूँ। अरे अरे मैं ये क्या कर रहा हूँ, ambulance में तो प्रेग्नेंट लेडी है, मुझे जल्दी से इन्हें hospital पहुँचाना होगा। चलो चलो जल्दी से ambulance चालू कर देता हूँ।
अरे ना जाने सीता हम ही कौन से ambulance में बैठ गए हैं। ambulance तो पाँच मिनट के अंदर hospital पहुँचा देती है और ये ambulance आ जाके दो दो मिनट में रुक जाती है। <laughs> ये ambulance है कि बैलगाड़ी। <laughs> वो वार्ड बॉय ना जाने कहाँ पर चले गया है। मुझे तो ऐसे लगता है चाय नाश्ता करने के लिए गया होगा। यहाँ पर मेरी हालत बिगड़ रही है और इसे नाश्ते की पड़ी है।
अरे मैडम बस दो मिनट रुक जाइए, वार्ड बॉय बस आता ही होगा।
अरे सॉरी लेडीज, मुझे आने में थोड़ा सा टाइम हो गया। वह है ना रास्ते पर बच्चे साइकिल बहुत स्लो चला रहे थे, बस उन्हें रास्ता दिखाकर आया हूँ। चलो अब जल्दी से ambulance चालू कर देता हूँ।
अरे वार्ड बॉय सच सच बोल, तो चाय पीने गया था ना? खुद तो चाय पीकर आ गया है, मेरे लिए भी एक कप भर के ला लेता तो क्या हो जाता।
देखा देखा मेरी बात सही निकली ना, ये वार्ड बॉय सच में चाय पीने गया था ना।
तुम ये कैसी बातें कर रही हो, भला ऐसे वक्त में कोई चाय पीने जाएगा? तुम्हें कुछ अक्कल वक्कल है कि नहीं नर्स?
अरे देखो देखो मुझे तो तुम्हारे दांत पीले पीले दिख रहे हैं। हो ना हो तुम चाय ठुसक के आए हो, अब मुझसे झूठ कह रहे हो।
अरे ये वार्ड बॉय नर्स को क्या हो गया है, कभी भी किसी भी वक्त फिजूल की बातें करते रहते हैं। वक्त के हालात तो ये देखते ही नहीं है कि ambulance में क्या चल रहा है। अरे वार्ड बॉय नर्स तुम दोनों भी झगड़ा करना बंद करो और जल्दी से ambulance चालू करो।
अरे सॉरी मैडम, अभी ambulance चालू करता हूँ।
और यहाँ पर वार्ड बॉय ambulance को चालू कर देता है। अरे जल्दी से मुझे hospital पहुँचा दो, <laughs> अरे अब ना जाने क्या होगा। <laughs> और ambulance hospital जाने लगती है। दोस्तों इसके आगे की स्टोरी जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.